नमस्कार दोस्तों, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद। मैं Nitin dubey आप सभी को सादर प्रणाम करता हूं। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर अपने विचार रखने वाला हूं, जो कि स्पेशली हमारे छत्तीसगढ़ी म्यूज़िक इंडस्ट्रीज़ के बारे में है। तो बात ऐसी है दोस्तों कि बहुत दिन से मैं देख रहा हूं कि बहुत से नए कलाकार, नए यूट्यूब चैनल वाले जो मुझसे उम्र में छोटे हैं या जो न्यू कमर्स हैं, वो मुझे कॉल करते हैं और बहुत ही फ्रस्ट्रेशन में रहते हैं, बहुत निराश रहते हैं और उनकी निराशा का कारण भी है। तो मैं सोचा कि इस पर मैं अपने बात रखूं, अपने विचार रखूं। अक्सर वो लोग मुझे मैसेज करते हैं, व्हाट्सअप करते हैं और कहते हैं कि नितिन सर देखिए, हम अपना नया यूट्यूब चैनल लॉन्च किए और इतना पैसा लगाकर हम वीडियो बनाए <clears throat> लेकिन हमारे गाने में व्यू नहीं आ रहे हैं, हमारा गाना चल नहीं रहा है। या फिर जो न्यू कमर्स हैं तो वो सिंगर्स हैं जिन्हें चांस नहीं मिल रहा, वो कहते हैं सर हम इतना संगीत सीखे सर और हमें कहीं कोई काम नहीं मिल रहा है। बहुत से लड़के तो खैरागढ़ यूनिवर्सिटी से, संगीत महाविद्यालय से, वहाँ से संगीत सीख करके आए हुए हैं और उन्हें काम नहीं मिलता। तो बहुत ही निराशा है नई पीढ़ी में और इसी प्रकार के निराशा से ये जो निराशा फ्रस्ट्रेशन आती है जो, इसके फलस्वरूप क्या होता है, अभी आप ऐसा नहीं कि सिर्फ छत्तीसगढ़ में है ये, ये बॉलीवुड में भी आप देख चुके हैं। अभी सुशांत सिंह राजपूत जी का मैटर आप जान ही रहे हैं। तो वो खैर वो आत्महत्या था कि मर्डर था, ये तो बात की बात है, लेकिन वहाँ भी एक निराशा तो है जो नए लोग जाते हैं वहाँ पे। तो खैर छोड़िए, मैं बड़ी इंडस्ट्रीज़ या बॉलीवुड की बात नहीं करूँगा, मैं अपने छत्तीसगढ़ की बात करना चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ में ये जो नई पीढ़ी में निराशा है, तो मैं सोचा कि इस पर अपने विचार रखूं। तो दोस्तों, इसका एक ही उपाय जो मुझे नज़र आता है वो ये है कि हम सभी को एक होना होगा, सारे कलाकारों को, क्योंकि सच्चाई ये है, और जो सुन करके सबको कड़वा लगेगा, जो आज मैं कहने वाला हूँ, इससे बहुत से लोगों को आ, मतलब अच्छा नहीं लगेगा सुन करके ये बात। सच्चाई ये है दोस्तों कि हम सब कलाकारों में यूनिटी नहीं है। 90% हम एक दूसरे को दिखाते हैं कि हम एक दूसरे की बड़ी इज्जत करते हैं या बहुत प्यार करते हैं, लेकिन सच्चाई है दोस्तों कि दूसरे का तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं देखा हूँ बहुत से कलाकार जो मुझे भैया भैया कहते रहते हैं, मुझे कहते हैं कि नितिन सर आप बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, वो पीठ पीछे पीठ पीछे मुझे गाली बकते हैं। और मुझे इज्जत कौन देते हैं? जो मुझे, जो म्यूज़िक इंडस्ट्री से नहीं है, जो आम व्यक्ति, आम पब्लिक है, वो मुझे प्यार करते हैं। लेकिन कलाकारों में बहुत से कम ऐसे आर्टिस्ट हैं जो जो मुंह पर जैसे हैं दिल में भी वैसा वैसा ही सोचते हैं वो।
तो दोस्तों ये, ये ट्रेंड चेंज करना पड़ेगा। ये क्योंकि देखिए जो चीज़ें पुरानी पीढ़ी में गलत थी तो नई पीढ़ी तो पुरानी पीढ़ी से बेहतर होनी चाहिए ना। अब मैं जब आया था, मैं 1988 से 1988, जी हाँ, 1988 से मैं बाल कलाकार के रूप में स्टेज पे गा रहा हूँ। लगभग 32 साल, 32 ईयर्स हो गए मुझे स्टेज पे गाते। प्रोफेशनली ऑर्केस्ट्रा में गाते हुए मुझे 96 से मैं गा रहा हूँ और प्लेबैक सिंगिंग में 2001 से गा रहा हूँ। इतने सालों से मैं गाते आ रहा हूँ और मैं देखा हूँ कि जब भी कोई मेरा गाना सुपरहिट होता है तो सबसे ज़्यादा बुरा मेरे साथी कलाकारों को लगता है, और जब भी कोई मेरा फेलियर होता है या मेरा कोई गाना नहीं चलता है तो सबसे ज़्यादा मज़ा मेरे साथी कलाकारों को ही आता है। देखो उसका कैसा बड़ा बड़ा बात कर रहा था, ये गाना ऐसा बनाया हूँ वैसा बनाया हूँ, देखो फ्लॉप हो गया, बड़ा खुश होते हैं उन लोग। और कोई गाना हिट हो जाता है तो अरे क्या रखा है उस गाने में, हिट हो गया, वो तो लक की बात है। तो लक से तो एक गाना हिट हो सकता है, दो गाना हिट हो सकता है, एक साल दो साल चल सकते हैं आप, 30 साल 25 साल तो लक से आप नहीं चलेंगे ना, उसके लिए तो टैलेंट चाहिए। तो जो पिछले पीढ़ी में जो कमियां मैं देख रहा था, कम से कम वो इस पीढ़ी में तो, नई पीढ़ी में तो ना हो। नई पीढ़ी में ही मैं देख रहा हूँ वही चीज़ है कि कोई नया लड़का अगर कोई वीडियो बना के डालता है तो उसे प्रॉपर व्यू नहीं मिलता। और मैं ये छत्तीसगढ़ की जनता से भी कहना चाहता हूँ कि आप नए यूट्यूबर्स को, अपने नए कलाकारों को सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? आप क्यों नहीं, आ, आप वीडियो सिर्फ बड़े चैनल पे ही क्यों देखते हैं? आपका कोई नया कलाकार, आपके छत्तीसगढ़ का कलाकार, आपके माटी का कलाकार अगर कोई अपना पैसा लगाकर वीडियो बनाता है तो आप उसे सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? करना चाहिए। नहीं करेंगे दोस्तों तो कल हो सकता है कि इस छत्तीसगढ़ में भी कल कोई सुशांत सिंह राजपूत जैसा कोई फ्रस्ट्रेशन में आकर के कोई एक्टर या सिंगर आत्महत्या कर ले, तब आप सभी जगेंगे। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब कोई मर जाता है तब हम जगते हैं, अरे यार वो बड़ा अच्छा आर्टिस्ट था यार, मर गया यार, उसे हम, उसे सपोर्ट करना चाहिए था। लेकिन ये करना चाहिए था नहीं, आप करिए। क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत से नए कलाकार हैं जिनके पास काम नहीं, वो कहते हैं कि सर देखिए ना, हमें कोई म्यूज़िक कंपनी वाला चांस नहीं देता। तो देखिए इसमें बड़े म्यूजिक कंपनी को आप दोष मत दीजिए। यहाँ पे मैं एक भी ये बात करें, क्योंकि बड़ी म्यूज़िक कंपनियाँ वो अपना बिजनेस कर रही हैं। जो भी पैसे वाले लोग हैं या जिनके पास पैसा है, जो अपना पैसा लगा के भले उनका गला चल ना रहा हो, बेसुरे हों, कुछ भी हो, वो ऑडियो वीडियो बना कर कर म्यूज़िक कंपनी को फ्री में देंगे तो वो तो म्यूज़िक कंपनी वाले बिजनेस कर रहे हैं, वो तो रिलीज करेंगे ना। तो आप वहाँ दोष मत निकालिए। हाँ, आप ये कर सकते हैं कि आप अपने लिए एक नए रास्ते निकाल सकते हैं यूट्यूब के माध्यम से, लाइव कॉन्सर्ट्स के माध्यम से। और, और दूसरा एक प्रॉब्लम तो ये है कि छत्तीसगढ़ में कोई musical hunt, sorry talent hunt show कोई नहीं होता। यहाँ पे कोई कलाकारों को खोजने के लिए कोई प्रतियोगिता नहीं कराई जाती। अब हमें कैसे पता चलेगा कि बस्तर के गांव में कोई लड़का बहुत अच्छा गा रहा है? हमें कैसे पता चलेगा कि सारंगढ़ में कोई लड़का बहुत अच्छा गा रहा है लेकिन वो गरीब है, उसे कोई चांस नहीं मिला? ये ऐसा कोई प्रतियोगिता नहीं होता यहाँ पे। तो जब नहीं होता तो कम से कम जो लोग मेहनत करके सर्वाइव करके किसी तरीके से अपना यूट्यूब चैनल डाल लेते हैं, कम से कम आप सभी उन्हें सपोर्ट तो करें।
और अगर दोस्तों आप उन्हें सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर हो सकता है कि आने वाले समय छत्तीसगढ़ में भी कोई एक्टर या सिंगर फ्रस्ट्रेशन में आत्महत्या कर ले। और मैं कलाकारों से, नई पीढ़ी के कलाकारों से ये विनम्र अनुरोध करना चाहता हूँ कि दोस्तों दिखावेबाजी से बचें। देखिए, हर काम में दो प्रकार के लोग होते हैं, कोई बहुत अच्छा करता है, कोई एवरेज करता है। तो जो लोग संगीत सीख गए हैं या जो बहुत अच्छा गाते हैं, संगीत तो खैर देखिए कमी सब में होता है, हर आर्ट कंप्लीट इस संगीत एक सागर है, आप जितना गोता लगाएंगे आपको उसकी गहराई पता नहीं चलेगी। लेकिन फिर भी जो लोग अच्छा रियाज करके सुर में गाते हैं, अक्सर मैं देखा हूँ कि उनके सामने कोई कमतर गाता है या कमतर मने कुछ अभी उसके गले में उतनी बात नहीं होती है, तो वो अक्सर उसका उसे हल्के में लेते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। तो ऐसा मत करिए दोस्तों, क्योंकि आप उस हिंदुस्तान में रहते हैं जहाँ पे किशोर कुमार जैसे एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। किशोर दा जब स्टार्टिंग में आए थे तो वो क्या गाते थे, ईना मीना डीका और झुमरू। झुमरू खैर बहुत कठिन गाना है, बट उनको गायकी वाले गाने कोई नहीं देता था, सबको उन्हें हल्के में लेते थे कि यार ये ये तो ऐसी उछल कूद वाले गाने गाता है। लेकिन फिर क्या हुआ, किशोर कुमार जी ने 40 साल तक, चार दशकों तक इंडस्ट्री पर राज किया और ऐसा स्टारडम की आज भी फिल्म फेयर पत्रिका ने सबसे पॉपुलर प्लेबैक सिंगर किशोर कुमार को घोषित किया है पूरे मिलेनियम का। तो क्यों उन्होंने फिर आगे चल के मेरे नैन सावन भादो, चिंगारी कोई भड़के, कुछ तो लोग कहेंगे, ओ माझी रे, कभी बेकशी ने मारा, खिलते हैं गुल यहाँ, कितने सारे रागों पर आधारित गाने गा दिए, जबकि वो म्यूजिक नहीं सीखे हुए थे। तो कई आर्टिस्ट ऐसे होते हैं जो गाते गाते सीखते हैं और कई आर्टिस्ट होते हैं जो सीख करके आते हैं। तो जो सीख करके कलाकार हैं, जो अच्छा गाते हैं, अगर आपके सामने कोई कमतर गा रहा है तो आप उसे सपोर्ट करिए, आप उसे उसे उसके क्रिटिसाइज ना करिए, उसका आलोचना ना करिए, यार तू ये को तो नहीं आता, ऐसा मत बोलिए। अच्छा, ये बात उन लोगों पर भी लागू होती है कि कुछ लोग जो बहुत औसत गाते हैं और उन्हें सफलता मिल जाती है तो वो भी फिर अपने दूसरे आर्टिस्ट की बुराई करना चालू कर देते हैं कि वो देखो इतना सीखा हुआ है, इतना जानता है, हो गया, निकल गई हेकड़ी, देखो उसका गाना चल रहा है, कुछ नहीं बन पाया, देखो मैं गाया ये गाना चल गया। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, किसी गीत की क्वालिटी आज क्या हो गई है, किसी गीत या गाने की क्वालिटी किस पर डिपेंडेंट हो गई है, मतलब यूट्यूब के व्यू पर। क्या किसी अच्छे गाने की की गुणवत्ता व्यू व्यू से नापी जा सकती है? अगर किसी गाने पे व्यू नहीं आए तो क्या वो गाना खराब है? अभी मैंने एक गाना कवाली, मैंने सूफी कवाली मैंने अभी गाया था, मया माहे राधा मया माहे मोहन, राग भैरवी पे था, बहुत अच्छा कंपोजिशन, बहुत अच्छा था, लेकिन उस पर ज़्यादा व्यू नहीं आया। लेकिन मुझसे पूछेंगे कौन सा मेरा फेवरेट गाना है तो वो गाना मेरे फेवरेट लिस्ट में रहेगा।
अगर आप समझते हैं कि मैं अच्छा गाता हूँ तो सोचिए कि मुझे भी कभी अप्रोच नहीं किया गया किसी फिल्म के लिए। और उसका एक कारण यह है कि मैं जी हुजूरी नहीं कर सकता, मैं कभी किसी से काम नहीं मांगता हूँ, कभी मैंने कभी किसी कॉल करके नहीं बोला कि मुझे गाने गवाइए। बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े एक्टर जो मुझे जानते हैं, मेरे फ़ैन हैं, छत्तीसगढ़ फिल्म इंडस्ट्रीज़ के बहुत बड़े बड़े एक्टर मेरे फ़ैन हैं, और जिनके लिए मैंने बहुत पहले बड़े बड़े एक्टर के लिए मैंने गाना गाया, उन, उनकी फिल्में आती थी, वो कभी नहीं बोलते थे कि नितिन से प्लेबैक करवाते हैं। और एक प्रकार का monopoly, एक ही सिंगर पूरे गाने गा रहा है। तो मैं इसका बुराई नहीं करता भाई, वो सक्सेस हासिल किया, वो फिल्म उसे मिली है, वो गाना गाया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर बात यूनिटी की आती है कि आखिर उसे क्यों दूसरा कोई कलाकार याद नहीं आ रहा है, क्यों व्यक्ति इतना भूखा है कि सारा खाना खुद खा जाना चाहता है, इतना प्यासा है कि पूरा पानी खुद पी जाना चाहता है। ये, ये इस पे सोचना पड़ेगा, नहीं तो फिर नए कलाकारों के साथ भी यही होना है। तो दोस्तों, मौका सबको बराबर मिलना चाहिए और नए पीढ़ी के बच्चों में बहुत ही जो फ्रस्ट्रेशन है इसे आप समझिए। छत्तीसगढ़ की हमारी जो जनता है, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि इसे समझिए और सबको सपोर्ट करिए। और देखिए, मुझे अभी ए, मिस्टर मजनू फिल्म में संगीत देने का मौका मिला, मैंने उसमें तीन चार गाने बनाए हैं। तो उसमें जैसे ही कैरेक्टर बदला, जैसे ही एक गाना किसी दूसरे के, के एक दूसरा कैरेक्टर आया तो मैंने वहाँ आवाज़ चेंज करी। मैंने चेंज करी मतलब मैंने किसी दूसरे सिंगर को बुलाया। किसे बुलाया? मेरे परम आदरणीय गुरु श्री दिलीप षड़ंगी जी से गवाया मैंने। लेकिन इससे पहले आप देखिए कि जि, जिस, जिस संगीतकार को कोई अगर कुछ काम करने को मिला है तो वो पूरा का पूरा गाना खुद गाना चाहता है। नए पीढ़ी के बच्चे आते हैं तो उन्हें ये नहीं लगता कि चलिए हम अन्य कलाकारों से भी ट्राई करें, कुछ नए लड़कों से गवाएं। और क्या कहा जाए, सपोर्ट तो सबको चाहिए। अभी एक गाना था, क्या बोलते हैं, जो मैंने अभी गाया। देखिए, मेरे तरफ से जो होता है, मैं अपने जूनियर्स या मेरे जो छोटे भाई होते हैं उन्हें मैं सपोर्ट ज़रूर करता हूँ। अभी एक यूट्यूब चैनल है ओमेश प्रोजेक्ट, वो मेरे पास एक्चुअली वो मुझे पिछले साल से ही अप्रोच कर रहे थे कि नितिन सर हमारे लिए एक गाना गाइए, और उन्हें उन्होंने मुझे गंवा गे का ऐसा कोई गाना था तो वो, वो गाना मुझे भेजा। तो उस वक्त मैं यूपी टूर में था, बहुत लंबे समय के लिए यूपी टूर में था मैं, तो मैं वो गाना नहीं गा पाया। लेकिन इस साल फिर उन्होंने कोई आही गाना मुझे भेजा, तो मैं बोला कि बिल्कुल मैं सपोर्ट करता हूँ, और मैंने उनके लिए गाया। मैं ये नहीं कहूँगा मैंने क्या सपोर्ट किया, लेकिन मेरे तरफ से जितना हो सकता था मैक्सिमम मैं उन्हें सपोर्ट किया। तो जो भी आर्टिस्ट हैं जो उम्र में बड़े हैं, उन्हें अपने अगर उनसे कुछ हो सकता है तो नए बच्चों के लिए करना, करना चाहिए। और जो नए यूट्यूब चैनल वाले हैं, सबको एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए, एक दूसरे के यूट्यूब चैनल को प्रमोट करिए, उनके सॉन्ग शेयर करिए, उनके सब्सक्राइबर बढ़ाने की कोशिश करिए, व्यूअरशिप बढ़ाने की कोशिश करिए। और अगर आपका चैनल थोड़ा ग्रो कर जाता है तो नए बच्चों को अपने प्लेटफॉर्म पे, अपने यूट्यूब चैनल पे मौका दीजिए, तब जाके ये ट्रेंड धीरे धीरे चेंज, चेंज होगा। और नहीं तो अगर आप सोचेंगे कि भाई हमारा चैनल तो बड़ा हो रहा है और सिर्फ आप अपने आप को प्रमोट करेंगे तो फिर वही है, फिर आप भी वही monopoly चलाएंगे। तो पूरी बातों का सारांश ये है दोस्तों कि कलाकार बहुत सीधा होता है, दिल का बड़ा साफ होता है, वो एक पौधे जैसा होता है और उसके माली आप हैं। अगर उस पौधे में आप अपनी प्रशंसा रूपी या अपने सपोर्ट रूपी पानी नहीं डालेंगे तो पौधा सूख जाएगा, मर जाएगा। फिर आने वाले समय में हो सकता है कि वो ऐसा सूखे कि दोबारा फिर वो पौध वो पौधे धीरे धीरे विलुप्त हो जाएं। तो ऐसा ना हो, इसलिए मैं चाहता हूँ छत्तीसगढ़ की जनता से कि अपने कलाकारों को प्यार करिए, समय रहते उसे सपोर्ट करिए। ऐसा ना हो कि वो समय बीत जाए और फ्रस्ट्रेशन में कल सुशांत सिंह राजपूत जैसा कोई एक्टर या सिंगर हमारे छत्तीसगढ़ में ऐसा कर ले। तो अपने कलाकारों को सपोर्ट करिए दोस्तों। और मेरे नए कलाकार भाई, आपस की रंजिश मिटा करके एक दूसरे को सपोर्ट करिए, साथ में आइए, हमें एक होना पड़ेगा। जय छत्तीसगढ़।